Bharat_Jodo_Nayay_Yatra इस वक्त कानपुर के पावन धरती पे मौजूद है दोस्तों। इस यात्रा के दरमियान से राहुल गांधी बीजेपी पर लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं। जिस तरीके से वायरल बॉय ओबीसी और एससी एसटी के बैनर लिए हुए राहुल गांधी के पास पहुंचता है और ये कहता है कि हमको इंसाफ नहीं मिला, काफी दिनों से तैयारी कर रहे हैं लेकिन पर्चा लीक हो गया। राहुल गांधी पूछते हैं कि ओबीसी क्या है, लड़का रोने लगता है और कहता है कि घबराहट हो रही है। राहुल गांधी उसका पीठ थपथपाते हैं और कहते हैं कि तुझे घबराना नहीं है, तू बब्बर शेर है, बता ओबीसी क्या है। तो इस देश के अंदर ये हाल है युवाओं का दोस्तों। कुछ ही दिन पहले उत्तर प्रदेश के अंदर पेपर लीक होता है, साठ हजार नौकरियां निकाली जाती है, साठ लाख लोग एग्जाम में पहुंचते हैं। जिस तरीके से इस देश के अंदर और प्रदेश के अंदर युवाओं का हाल है, कहीं ना कहीं बद से बदतर है। 2014 से पहले जब प्रधानमंत्री मोदी की सरकार नहीं थी, वो कहते थे कि अगर हमारी सरकार बन गई तो हर साल दो करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे। लेकिन आज 10 साल मुकम्मल होने जा रहे हैं उनके कार्यकाल के, इस हिसाब से आज 20 करोड़ युवाओं को रोजगार मिल जाना चाहिए था। लेकिन आपको पता है कितना रोजगार मिला? मोदी जी कहते हैं आत्मनिर्भर बनो। इस देश के अंदर एक तरफ मंदिर और मस्जिद की राजनीति है, धर्म की राजनीति है, तो दूसरी तरफ राहुल गांधी Bharat_Jodo_Nayay_Yatra के दरमियान से लगातार ये कह रहे हैं कि ये हमारी मोहब्बत की दुकान है, ये धर्म की दुकान नहीं है, ये मोहब्बत की दुकान है। हम लोगों से मिल रहे हैं, एससी एसटी ओबीसी के लोगों से मिल रहे हैं और उनके समस्याओं के बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं। और इसी यात्रा के दरमियान से राहुल गांधी कहते हैं कि राम मंदिर का इमिग्रेशन तो हुआ, लेकिन उसमें उद्योगपति गए, उसमें आपको अंबानी दिखे, उसमें आपको अडानी दिखे, अमिताभ बच्चन दिखे, ऐश्वर्या राय दिखी, प्रधानमंत्री मोदी दिखे और इसी तरीके से गृह मंत्री अमित शाह दिखे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दिखे, प्रदेश और भी प्रदेश के मुख्यमंत्री दिखे, यानी जितने बड़े-बड़े लोग हैं वो दिखे। क्या आपने राम मंदिर के इमिग्रेशन में किसानों को देखा? क्या राम मंदिर के इमिग्रेशन में एससी, एसटी, ओबीसी के लोगों को देखा? देश की राष्ट्रपति ओबीसी परिवार से आती हैं, क्या आपने उसमें राष्ट्रपति को देखा? ये सबसे बड़ा सवाल राहुल गांधी का। से हरियाणा, पंजाब, राजस्थान का किसान प्रधानमंत्री से बातचीत करके अपना हक मांगने के लिए कोशिश कर रहा है, दिल्ली कूच करने की प्लानिंग में है। प्रधानमंत्री नहीं चाहते कि किसानों का हक मिले, प्रधानमंत्री बिल्कुल भी नहीं चाहते कि युवाओं का हक मिले, प्रधानमंत्री बिल्कुल भी नहीं चाहते कि नारियों का हक मिले, नारियों का सम्मान हो, ऐसा राहुल गांधी का कहना है। क्योंकि देश के अन्नदाता जिस तरीके से सड़क पर आज भी टहल रहे हैं और जिस तरीके से उनके ऊपर आंसू गैस के गोले दागे गए, जिस तरीके से रबड़ बुलेट को उनके ऊपर दागा गया और जिस तरीके से उनके ऊपर छर्रे दागे गए और ड्रोन कैमरा से उनके ऊपर आंसू गैस के गोले दागे जा रहे हैं, ये कहीं ना कहीं देश के किसानों के हित में सही नहीं है। ये यात्रा लगातार जारी है और यात्रा मुंबई तक पहुंचनी है। इस यात्रा के दरमियान से राहुल गांधी लगातार न्याय की बात कर रहे हैं। वहीं पे सवाल खड़ा होता है कि आखिर क्या वजह है कि राहुल गांधी न्याय की बात कर रहे हैं, क्या इस देश के अंदर न्याय नहीं मिलता है? अभी सामने ही 2024 लोकसभा का इलेक्शन होना है। तमाम राजनीतिक पार्टियां अपने अपने तरीके से जनता के सामने आ रही हैं, जनता को संबोधित कर रही हैं और वादों पे वादे कर रही है। वहीं पे कांग्रेस जो है बीजेपी के ऊपर हमला बोलती है और कहती है कि पहले बीजेपी 10 सालों के अंदर जो वादे किए हैं पहले उस पे खरे उतरे, बाद में फिर नए वादे करे। तो ये कहीं ना कहीं राहुल गांधी का प्रधानमंत्री के ऊपर बहुत बड़ा सवाल है कि आखिर प्रधानमंत्री 10 साल के कार्यकाल में अब तक उन्होंने क्या किया। जाहिर है कि 10 साल के कार्यकाल प्रधानमंत्री के हो चुके, उनको विकास की बात करनी चाहिए थी।